हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास एट्थ की DOE की तरफ से ना आपको mission mathematics की worksheet मिलती है। तो यहाँ पर ये 24 August की worksheet है जिसमें आज हम Square Root के बारे में जानेंगे। देखो वैसे तो हमने ये पूरा चैप्टर अपना एनसीईआरटी से कंप्लीट कर रखा है, है ना। अब worksheet वाइज हम इसको दोबारा एक बार समझ रहे हैं चैप्टर को। तो Square Root जानेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन की हेल्प से कि कैसे हम किसी भी नंबर का Square Root निकाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं 9 की बात करूँ तो 9 का जो Square Root होता है वो कितना होता है, 3 होता है। क्यों? क्योंकि 9 जो है वो 3 का स्क्वायर होता है, ठीक है ना। अगर मैं 12 की बात करूँ तो 12 जो है वो किसी का भी स्क्वायर नहीं होता, तो ये इसका Square Root आप नहीं निकाल सकते, क्लियर है। अब यहाँ पर आपसे कह रहे हैं प्राइम फैक्टराइजेशन 400 के, अगर हम 400 के प्राइम फैक्टराइजेशन ये देखें तो ये निकालने हमको आते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन। Square Root कैसे निकलेगा, पेयरिंग करके। तो इसका एक 2 है, इसका एक 2 और इसका एक 5। तो इसका मतलब मैं ये कह सकती हूँ कि 400 का जो Square Root है वो कितना है, वो आपके पास है 20। क्वेश्चन भी आपसे यही कह रहे हैं, find the Square Root of 400 by prime factorization method. Prime factorization method से 400 का Square Root निकालो। तो 400 का Square Root कितना आ गया, 20 आ गया, क्लियर है। उसके बाद एक और एग्जाम्पल आपको कह रहे हैं, find the smallest whole number, एक ऐसा सबसे छोटा होल नंबर निकालो by which 720 must be multiply, जिसको आप 720 से मल्टीप्लाई कर दो so that the resulting number is a perfect square. तो फिर जो 720 से मल्टीप्लाई करके आंसर आएगा ना वो एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो इसका मतलब 720 अभी तो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। तो इसके मैंने क्या किया, फैक्टर्स निकाले। तो 2 की टेबल में ये 360 पे आता है, फिर 2 की टेबल में 180 पे आता है, फिर 2 की टेबल में 90 पे, उसके बाद ये 2 की टेबल में 45 पे आता है, फिर ये 3 की टेबल में आएगा अब यहाँ पर 15 पे, उसके बाद 3 5 जो आ जाएगा और 5 1 जो आ जाएगा। तो अब अगर आप यहाँ पर देखें तो पेयरिंग करेंगे ना तो इन दो 2 की पेयरिंग हो रही है, इन दो 2 की, इन दो 3 की, लेकिन एक 5 छूट गया, इसकी पेयर नहीं है, ये एक सिंगल 5 है। तो आपसे स्मॉलेस्ट होल नंबर की बात कर रहा था ना, तो अगर आप इसमें एक 5 और मल्टीप्लाई कर दोगे यहाँ पर तो वो पेयर बन जाएगा, बनेगा ना। लेकिन कभी भी हम LHS में या RHS में एक ही जगह मल्टीप्लाई नहीं करते, दोनों जगह करते हैं। तो इसका मतलब जो स्मॉलेस्ट होल नंबर की वो बात कर रहा है वो 5 है हमारा। अब अगर हम 720 में 5 को इंटू कर देंगे ना तो 36 हमारा आंसर आएगा। और 36 आपको पता है कि एक परफेक्ट स्क्वायर होता है, क्यों? क्योंकि 36 जो है वो 60 का स्क्वायर है।
है ना। तो आपसे यहाँ पर वही वो स्मॉलेस्ट होल नंबर पूछ रहा था, तो वो स्मॉलेस्ट होल नंबर है फाइव, जिसको सेवन ट्वेंटी में मल्टीप्लाई करोगे तो जो भी रिजल्टिंग नंबर आएगा जो कि थर्टी सिक्स हंड्रेड आएगा वो एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। क्लियर है? तो ये थी हमारे पास आज की worksheet जो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट डे की worksheet करेंगे। Thank you.